Hello guys, welcome to cook with Pratibha Shivhare. तो चलिए आज बनाते हैं baingan ka bharta. फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम आ गया है और मार्केट में बहुत ही अच्छे बड़े बड़े से और सॉफ्ट सॉफ्ट से बैगन आना शुरू हो गए हैं। तो बड़े से और सॉफ्ट baingan ka bharta बहुत ही अच्छा बनता है। तो इसको बनाएंगे आज बढ़िया फ्राई करके। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आप बैगन को चेक करके ले लीजिए कि कोई इसमें छेद वगैरह ना हो। अगर छेद होगा तो समझ लीजिए कि उसके अंदर कोई कीड़ा है। बस अच्छा सा बैगन और छूने में वो थोड़ा सॉफ्ट हो। सॉफ्ट बैगन होता है तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है भरता बनने के बाद। तो देखिए मैंने 4 बैगन ले लिए हैं बड़े साइज़ के, एकदम सॉफ्ट हैं ये और इसमें कोई छेद वगैरह नहीं है। और भरते को फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने 2 बड़े साइज़ के प्याज काट लिए हैं और थोड़ा सा साबुत लहसुन छील के रख लिया है और धनिया की पत्ती काट लिया, हरी मिर्च अदरक काट लिया है थोड़ा सा और 10-15 कली लहसुन मैंने छील कर और काट कर भी ले लिया है। तो चलिए इतनी तैयारी कर लीजिए आप लोग पहले से। तो अब क्या करते हैं कि बैगन को फिर लेते हैं और बैगन को अब इसमें क्या करेंगे, छेद करेंगे हम बैगन में। एक बैगन में चाकू की हेल्प से 5 से 6 छेद कर लीजिए, क्योंकि बड़े साइज के हैं ना, तो इसमें 5 या 6 छेद बना लीजिए इसी तरीके से चाकू घुसा घुसा के। और हर छेद में एक एक लहसुन घुसा दीजिए, साबुत लहसुन जो छिला हुआ लहसुन रखा है ना प्लेट में, बस एक एक लहसुन हर छेद में घुसा देंगे। इस तरीके से क्या होता है ना, बैगन हमारा भुनता भी जल्दी है और इसका जो बादीपन होता है ना वो ख़त्म हो जाता है बैगन का। इसके अंदर लहसुन जब हम घुसा देते हैं तो इसका बादीपन ख़त्म होके एकदम फिर हमें baingan ka bharta नुकसान नहीं करता है, क्योंकि baingan ka bharta खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो सबका मन करता है खाने का। किसी किसी को बैगन थोड़ा सा नुकसान कर जाते हैं तो वो लोग अवॉइड करते हैं। तो इस तरह से अगर आप बनाएंगे भरते को तो बिल्कुल नुकसान नहीं करेगा वो। तो चलिए इसी तरीके से सभी बैगन में छेद करिए और इसी तरीके से लहसुन घुसा लीजिए, ठीक है। तो चलिए अगला स्टेप करते हैं। अब देखिए हमने घुसा लिए सब में बैगन। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा तेल लगा देंगे ऊपर से। थोड़ा थोड़ा सा तेल लगाने से क्या होगा कि जब हम इसको भूनने के बाद छीलेंगे तो इसका छिलका बड़ी आसानी से उतर जाता है। और तेल ना लगाना हो तो आप ऐसे भी भून सकते हैं डायरेक्ट, ऐसी कोई बात नहीं है, वैसे भी छिल जाते हैं।
तो ठीक है, इसी तरीके से हम सभी बैगन में तेल लगा लेंगे। अब देखिए यहाँ पर मैंने बैगन को भूनने के लिए जाली रख दी है। बस इसी जाली में दो दो बैगन रखेंगे और इनको उल्टाते पलटाते सभी तरफ से अच्छे से भून लेंगे हम। थोड़ा थोड़ा दबा के चेक कर लेंगे। जब ये भुन जाएंगे, बस सभी तरह से सॉफ्ट हो जाएं भुन के, तो समझ लीजिए भुन गए हमारे बैगन। ये देखिए हमने चारों बैगन भून लिए और दोनों टमाटर को भून लिया है। इसी तरीके से पलट पलट कर भूनेंगे तो सभी तरह से तरफ से बहुत अच्छे से सिक जाते हैं, भुन जाते हैं हमारे बैगन। ये देखिए अब इसका हम छिलका उतार लेंगे। देखिए बहुत ही ईजिली छिलका निकल रहा है। तो ठीक है, इसी तरह से हम सारे बैगन को छील कर दूसरी प्लेट में रख लेंगे। ये देखिए सभी बैगन और टमाटर को मैंने छील लिया है। अब इसको थोड़ा सा अगर और भी डाउट क्लियर करना है कि इसके अंदर कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है, तो चम्मच से इस तरह से खोलकर बैगन को चेक कर लीजिए, क्योंकि कभी-कभी छेद समझ में नहीं आता और भुन जाता है। तो भूनने के बाद आप बैगन को चेक कर लीजिए कि कोई कीड़ा तो नहीं है उसके अंदर। अब चलिए भरते को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर डाल दीजिए 3 से 4 टेबल स्पून सरसों का तेल। बैगन को हमेशा भरते को फ्रेंड्स सरसों के तेल से ही फ्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। गर्म होने पर थोड़ा सा डाल दीजिए इसमें जीरा, लगभग आधा छोटा चम्मच। अब डाल देंगे कटा हुआ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग, 3 से 4 चुटकी हींग है ये। हींग डालना बहुत ज़रूरी होता है भरते में, क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और इसका बादीपन भी ख़त्म हो जाता है बैगन का। अब डाल देंगे इसमें कटा हुआ प्याज। अब इन सभी चीज़ों को हम 3 मिनट के लगभग पकाएंगे। तो 3 मिनट में, 3 से 4 मिनट में हमारी प्याज बढ़िया से पक जाएगी। ये देखिए पक गई है। चलाते हुए पकाना है ताकि सभी प्याज हमारी अच्छे से पक जाए, इवनली पके। तो इसको चलाते रहिए बीच बीच में। और देखिए प्याज पक गई है। अब डाल देंगे इसमें अपना बैगन और टमाटर भुना हुआ। अब इसको बहुत अच्छे से मैश कर देंगे इसी कढ़ाई में, थोड़ा सा मिक्स कर दीजिए प्याज के साथ। अब इसको किसी मैशर की हेल्प से या फिर इसी चम्मच से इसको मैश कर दीजिए इसी कढ़ाई में। ये देखिए इस तरीके से। अगर कढ़ाई में मैश नहीं करना है तो आप पहले से ही मैश करके डाल सकते हैं। पहले से भरते को, बैगन टमाटर को मैश कर लीजिए, उसके बाद ही कढ़ाई में डालिए।
ऐसे भी कर सकते हैं आप लोग, ठीक। तो अब इसमें डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ मैंने डाला है लगभग 1.5 छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। फ्रेंड्स, नमक और लाल मिर्च का पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिए, ठीक है। अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसी तरह से चलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे अपने भरते को, क्योंकि भरते को आप जितने अच्छे से मैश करेंगे ना उतना ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका। तो इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें चलाना पड़ता है। अब डाल दीजिए इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। बस यहाँ पर और कोई भी मसाला नहीं डालना है। नमक, लाल मिर्च का पाउडर और गरम मसाला, बस। फिर देखिए कितना टेस्टी भरता बन के तैयार होता है। ये देखिए, लग रहा है ना देखने में बहुत ही टेस्टी। तो लीजिए, हमने इसको 4 से 5 मिनट भूनते हुए पकाया इसी तरह से चलाते हुए। अब हमारा भरता एकदम तैयार है। तो इसको गार्निश कर दीजिए हरी धनिया की पत्ती से। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी भरता बनकर तैयार हो गया है। अब तो किसी भी ढाबे और रेस्टोरेंट का भरता इसके सामने फेल हो जाएगा। जब आप घर में इस तरीके से भरता बनाएंगे तो ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो सबके साथ शेयर कीजिए। तो फिर मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।